कोटवा निथानाक शेत्र में गंचु अत्यपकार्ण में पुलिस ने चारव रोपी को गिरफ़तार किया है कोटवाल इथानाक्षेत्र में आने वाले जुनी शुक्रवारी में मंगलवार की राद को गमछुर महिशलामबट नामक व्यक्ति की हत्या की वारतात सामने आई थी इस मामले में पुलीस ने प्यूश मालवारी लोकेशेर ने वैबो बानते और गुंजन खाब्रे इन चार आरोपियों को नाकपुर अमरावती रोड से गरफतार किया है वही गवरो रागडे नामकारो पी अभी भी फरार है प्राप जानकारी के अनुसा प्यूश और मृतक के बीश बीते एक साल से विवाद चल रहा था दो दिन पहले रास्ते पर खड़े रहने के बाद पर दोनों में विवाद हुआ था उसी दिन से प्यूश उसके बाकी सातियों ने गमचु का काटा निकालने का तै किया मंगलवार को प्यूश और बाकी आरूपी दो पर चार बज़े से गमचु का इंतजार कर रहे थे रात आट बज़े करीब गमचु आया और पाचो आरूपियों ने चाको और लकडी से वार कर उसकी हत्या कर दी ये प्रात्मिक जानकारी है हत्या के पीछे और कोई वज़े है क्या इसकी जाच पुलिस कर रही है काल रात्री जुनी शुक्रावारी मदे सारे आठ वास्ता चे दर्मियान एक आरूप एक विक्टिम जान चा नाम गमचु आये त्यांची हत्या जलेली आये त्यांत्या मदे एक चाकू आणी दोन काटी चा वापर के लेला है त्या जय गुंजन धोब्डे आणी एक गौरव रागड़े आये ते फरार आये त्यांची सोच पान चालू आये आथा जे इंट्रोगीशन चालू आये जे उद्देश आये ते क्लियल जालेला नहीं आये यामदे चे हैं काय कारणा वर त्या जालेली आये त्यां चालू पास चे घुने नहीं आए पन जे मृत्ताक आए त्यान चे वर 2011 चा एक मडर्डर चा गुना आए त्या आगोधर पन काई गुने आए चर्चा करा दोते थे इंक्वारी आता चालू हुआ है कामेरा पर्सन अखिलेश भारतवाज के साथ अभिशेक पांसी बीसीन न्यूज नाकपूर